हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। SAINIK SCHOOL राजस्थान से शिक्षक भर्ती का एडवर्टीजमेंट। SAINIK SCHOOL आपको पता है आवासीय विद्यालय है। सैलरी के साथ में यहाँ पर रहने की, खाने की सुविधा भी जो है आप लोगों को प्रोवाइड की जाती है। टीजीटी में जो सैलरी यहाँ पर सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग रहेगी पर मंथ 63,758, ठीक है। फ्रेशर बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर ही जाना होगा, SAINIK SCHOOL society ministry of defence, SAINIK SCHOOL Jhunjhunu Rajasthan की वैकेंसी है। किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं आप, आवेदन कर सकते हैं। सैलरी आप देखें, टीजीटी की पोस्ट है सोशल साइंस सब्जेक्ट में 63,758 पर मंथ सैलरी, साथ में रहने की सुविधा भी जो है आप लोगों को प्रोवाइड होगी। टीजीटी में एज लिमिट जो है 21 से लेकर 35 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। सोशल साइंस की जो पोस्ट है तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है, तो कोई भी आवेदन कर सकते हैं इसमें। ग्रेजुएशन के साथ में बीएड और ctet या फिर आपके राज्य का टेट क्लियर होना ज़रूरी है, ठीक है। या तो सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट आपका क्वालिफाई हो या फिर state teacher eligibility test. Counsellor की वैकेंसी है, एक पोस्ट है जो कि ओबीसी कैटेगरी के लिए है। सैलरी जो है बिल्कुल इसमें सेम है जो कि टीजीटी की सोशल साइंस की है, वही काउंसलर की सैलरी है 63,758। काफ़ी अच्छी जो है सैलरी के साथ में जो है यहाँ पर आप लोगों को मौका मिल सकता है। अगर कोई भी कैंडिडेट, अ, जिन्होंने ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन साइकोलॉजी के साथ में या फिर पोस्ट ग्रेजुएट चाइल्ड डेवलपमेंट में या ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में डिप्लोमा किया है करियर गाइडेंस एंड काउंसलिंग का, तो यहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं। बस इतना ही मांग रहे हैं, ठीक है। एक्सपीरियंस जो है ज़रूरी नहीं है, फ्रेशर बिल्कुल काउंसलर के लिए भी एलिजिबल है और सोशल साइंस के लिए भी एलिजिबल है। यहाँ पर जो है सोशल साइंस के लिए 50% या 50% से अधिक जो है आपके ग्रेजुएशन में होना चाहिए, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और बीएड में आपके 55% से अधिक या 55% मार्क्स होने ज़रूरी हैं। सिलेक्शन कैसे रहेगा, कैसे आवेदन करना है, procedure for applying, application form लेना है।
उसमें पूरा जो है आपको फिल करना है अच्छे से एप्लीकेशन फॉर्म, और जितने भी आपके टेंथ के बाद से अब तक के डॉक्यूमेंट हैं उनकी फ़ोटोकॉपी लेनी है, सेल्फ अटेस्टेड करनी है, आ, उनके नीचे खुद के साइन करने हैं तो सेल्फ अटेस्टेड हो जाएंगी, और अटैच्ड कर देना है एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ मिलेगा वो अभी आपको बताया जाएगा। ऑफलाइन मोड में ही भेजना है, ध्यान रखना है। बाय पोस्ट आप लोगों को भेजना है, प्रिंसिपल SAINIK SCHOOL झुंझुनू राजस्थान के नाम से। सबसे ऊपर भी जो है आप लोगों को यहाँ पर एड्रेस मिल जाएगा पूरा, SAINIK SCHOOL Jhunjhunu Rajasthan, post Dorasar, district Jhunjhunu three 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 zero two one. ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है S S Jhunjhunu dot com. Demand draft भी जो है आप लोगों को यहाँ पर बनानी है, बनवानी है। फाइव हंड्रेड रुपीज़ की जनरल कैटेगरी और ओबीसी के लिए, S C S T category के लिए टू फिफ्टी रुपीज़ है, ठीक है। तो काउंसलर की जो पोस्ट है वो तो केवल ओबीसी कैंडिडेट के लिए रिजर्व है, बाकी जनरल कैटेगरी एससी एसटी जो है सोशल साइंस की पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। ओबीसी वाले भी कर सकते हैं क्योंकि अनरिजर्व कैटेगरी में कोई भी आवेदन कर सकते हैं। काउंसलर में केवल ओबीसी कैंडिडेट को ही लिया जाएगा। तो डिमांड ड्राफ्ट जो आप लोगों को बनानी है प्रिंसिपल SAINIK SCHOOL झुंझुनू के नाम से, बैंक में चले जाएंगे, बैंक में जाके आपको बनवानी है और उसकी रिसिप्ट जो है एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में लगा दे। लास्ट डेट क्या है तो चौदह दिसंबर दो हज़ार चौबीस जो है अंतिम डेट है। इस <coughs> सॉरी, इससे पहले ही जो है आप आवेदन कर देंगे। रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट करनी है, बाय हैंड जो है आप लोग नहीं एप्लीकेशन फॉर्म नहीं दे सकते। Application for the post of, ये ज़रूर लिखना है आप लोगों को एनवलप के ऊपर कैपिटल लेटर में, किस पोस्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं, सोशल साइंस के लिए या काउंसलर के लिए। तो दो ही जो है नंबर ऑफ वैकेंसी है, दो ही पोस्ट के लिए। एग्ज़ाम या टेस्ट जो है आप लोगों का लिया जाएगा इसमें। अब सैलरी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी सैलरी है, लगभग जो है सिक्सटी फोर थाउजेंड आपकी सैलरी इसमें रहेगी। जिन कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड करेंगे उनको जो है रिटन एग्ज़ाम के लिए बुलाएंगे। रिटन एग्ज़ाम में क्वालिफाई होने वाले कैंडिडेट को इंटरव्यू देना होगा, ठीक है।
तो ये वैकेंसी है। इसमें जो है यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म नहीं है। एप्लीकेशन फॉर्म के लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे और यहाँ पर नोटिफिकेशन तो आपको दिखाई देगा ही। Recruitment for the various post contractual base पर है, लेकिन कोई बात नहीं, सैलरी काफ़ी अच्छी है, आप अच्छा वर्क करते हैं तो यहाँ पर जो है आप बने रह सकते हैं। पूरे साल जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ही जो है SAINIK SCHOOL में वैकेंसी आई। पहले रेगुलर बेस पर वैकेंसी आती थी, लेकिन अब कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ही आ, आ रही है। यहाँ पर आप लोगों को रिक्रूटमेंट सेक्शन इस पर जो है देख लेंगे, कर्मचारी भर्तियाँ, स्टाफ रिक्रूटमेंट, इस पर क्लिक करके देख लेते हैं एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पर मिलेगा या नहीं। तो यहाँ पर जो है विज्ञापन भी है, ये रहा, ठीक है, ऊपर वाला है और एप्लीकेशन फॉर्म भी यहाँ पर है। इस पीडीएफ फाइल यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर लेंगे। ये एप्लीकेशन फॉर्म है, ठीक है। तो अपने डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी, साथ में डिमांड ड्राफ्ट की रिसिप्ट, एप्लीकेशन फॉर्म पूरा अच्छे से फिल करके और फिर भेजना है। एक बार ये जो है देख लेते हैं। तो एप्लीकेशन फॉर्म जो है आप लोगों को जो नोटिफिकेशन है उसके नीचे नहीं मिलेगा, अलग से दिया हुआ है एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। रिक्रूटमेंट सेक्शन में स्टाफ रिक्रूटमेंट, इस पर क्लिक करेंगे तो एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको यही मिल जाएगा और एडवर्टीजमेंट भी आप देख सकते हैं। चलिए, ये पूरा जो है डिटेल में मैंने आप लोगों को बता दिया। SAINIK SCHOOL झुंझुनू राजस्थान से वैकेंसी है। Ministry of defence government of India के अंतर्गत जो है ये स्कूल आते हैं। SAINIK SCHOOL जो है रेजिडेंशियल स्कूल है, आवास की सुविधा जो है यहाँ पर रहती ही है, चाहे students हों चाहे टीचर्स हों। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.